Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज टाइम वेस्ट किए बिना फटाफट से अपनी ये यम्मी रेसिपी रेडी करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए होंगी ब्रेड्स। तो ब्रेड को हम बेकिंग ट्रे में ही रख लेंगे, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो ये मैंने इसके ऊपर डाली है पिज़्ज़ा पास्ता सॉस और इसको स्प्रेड कर देंगे। फिर इसके बाद इसके ऊपर डाली मैंने मेयोनीज़ और इसको भी स्प्रेड कर देंगे। तो ये इवनिंग स्नैक के लिए तो बहुत ही यम्मी ये है। तो मैं पनीर के ऐसे चौरस कट पीस कर लूँगी और इसको ऐसे बीच में रख दूँगी। और इसके बाद इसके साइड पे कैप्सिकम रखेंगे, ऐसे कैप्सिकम और अनियन, ऐसे ये बड़ी कलरफुल सी बनेगी ये हमारी रेसिपी। तो हमें दोनों ब्रेड्स पे ऐसे ही कैप्सिकम और अनियन रख लेने हैं। तो देखिए ऐसे बिल्कुल ऐसे करना है। और इसके बाद इसके ऊपर डालेंगे हम ऑर्गेनोस और फिर डालेंगे इसके ऊपर थोड़ा सा साल्ट और फिर डालेंगे चिली फ्लेक्स। तो चिली फ्लेक्स आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। तो देखिए इसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे खूब सारा मोज़रेला चीज़, क्योंकि चीज़ के बिना तो वैसे ही हमारे ये ब्रेड बनेगी ही नहीं। तो खूब सारा चीज़ डालेंगे इसके ऊपर। चीज़ डालने के बाद भी इसके ऊपर हम ऑर्गेनोस और चिली फ्लेक्स को स्प्रिंकल करेंगे। तो इसके ऊपर हम कलर कलरिंग के लिए ब्लैक ऑलिव लेंगे। देखिए एकदम ऐसे। तो फिर इसको हमें बेक करना है। 20 मिनट का टाइम लगाऊंगी, दोनों रोड्स ऑन करूंगी। तो 20 मिनट बाद हम देखेंगे कि इसका क्या हाल है। एकदम ये क्रिस्पी और क्रंची बनी थी, तो बहुत ही गर्म होती है बेकिंग ट्रे। तो मैंने अपने हस्बैंड को बोला, उन्होंने ये हमारी हेल्प की है। तो देखिए मैंने निकाल ली और फिर इसको मैं कट कर लूँगी। बहुत ही ज़्यादा यमी गाइस, दिखने में ही कितनी ज़्यादा यमी लग रहे हैं। ये बहुत ही ज़्यादा यमी बने थे। ऐसे आप दो पीस में कट करें या फोर पीसेस में कट करें, टोटली अप टू you. तो वाओ, बहुत ही ज़्यादा यमी। कमेंट में बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी और शेयर करना ना भूलें।